लिखो टाइप्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क या सिर्फ नेटवर्क, ठीक है। अगली हेडिंग डालो आज के लिए, टाइप्स ऑफ नेटवर्क, ठीक। तो नेटवर्क की डेफिनेशन कौन बता रहा है भाई? नेटवर्क क्या होता है? हाँ, इंटरकनेक्शंस, है ना। कई सारे जो सिस्टम्स होते हैं उन सभी को आपस में जोड़ना, उन सबका जाल, उसी को हम क्या कहेंगे? नेट कहेंगे, ठीक। तो नेटवर्क कहेंगे। अब नेटवर्क जो है इंटरनेट के अंदर या इसके अंदर टाइप्स ऑफ नेटवर्क हम पढ़ने वाले हैं, ठीक। तो बेसिकली जो है ये दो प्रकार का होता है, ठीक। कितने प्रकार का है? दो प्रकार का। पहला जो टाइप है हमारे पास वो है peer to peer, peer to peer network, ठीक है। पहला टाइप कौन सा है? Peer to peer network, peer to peer network, ठीक। दूसरा जो टाइप है हमारे पास वो है server, server based network, server based network, ठीक है, सर्वर आधारित नेटवर्क, ठीक है, सर्वर बेस्ड नेटवर्क, सर्वर आधारित नेटवर्क। ये दो प्रकार है मुख्य रूप से। देखो नेटवर्क कई सारे हैं दुनिया भर में, है ना, सैकड़ों की संख्या है, उनको हमने दो कैटेगरी में बांट दिया है, ठीक। पहला जो है पीयर टू पीयर और दूसरा है सर्वर बेस्ड नेटवर्क। अच्छा, इससे पहले बताओ सर्वर क्या होता है?
Data general center.
डेटा, डेटा सेंटर, और करेक्ट करो, कल बताया था मैंने सर्वर क्या होता है।
Data storage center.
हाँ, स्टोरेज होता है, है ना, डेटा स्टोरेज। किसी भी आ, आ, कोई भी अगर सिस्टम उसमें 10-12 हैं जुड़े हुए तो उनके सबके डेटा को क्या करता है वो स्टोर करता है। तो देखो अब पीयर टू पीयर नेटवर्क का मतलब क्या है, इस नेटवर्क के अंदर सबसे पहली क्या खास बात है कि जितने भी कंप्यूटर सिस्टम होंगे, ठीक है, जितने भी हमारे पास कंप्यूटर सिस्टम होंगे सारे के सारे कंप्यूटर सिस्टम का अपना सेपरेट सर्वर होगा। क्या होगा? सेपरेट सर्वर होगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, पहली लाइन क्या लिख सकते हैं कि ईच कंप्यूटर्स, प्रत्येक कंप्यूटर के पास क्या है? सेपरेट सर्वर है, ठीक है, सेपरेट सर्वर है। Each computer has separate server, ठीक है, प्रत्येक कंप्यूटर के पास जो है अपना अलग सर्वर है, अपना अलग सर्वर है, ठीक है। मतलब सबके पास अपना अपना अलग क्या है, एक स्टोरेज डिवाइस है, ठीक है। और इसी को हम कहते हैं पीयर टू पीयर नेटवर्क, मतलब कि सबके पास सेपरेट जो है सर्वर है, ठीक। ये जो सिस्टम होता है, ये जो नेटवर्क है, ठीक है, ये इससे अलग कैसे है कि ये जो सर्वर है बेस्ड नेटवर्क सिस्टम है, इसके पास क्या होगा, इसके पास एक सर्वर से बहुत सारे कंप्यूटर क्या होंगे, कनेक्ट होंगे। मतलब कि इसमें प्रत्येक कंप्यूटर के पास अपना खुद का सर्वर नहीं होगा, ठीक। तो यहाँ पर हम जैसे कि मान लो ये एक पूरा सिस्टम है, इसमें एक दो तीन चार कई सारे कंप्यूटर्स हैं, पर सर्वर किसी एक ही कंप्यूटर के पास होगा। बात समझ में आ गई, ठीक है। मतलब यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि वन सर्वर, सर्वर एक ही है बट कंप्यूटर कितने हैं, मैनी कंप्यूटर्स। इसको शॉर्ट में हमारे समझने के लिए हम लिख सकते हैं कि एक सर्वर है परंतु कंप्यूटर कितने हैं, कई सारे, कई सारे कंप्यूटर जो हैं इसके अंदर सम्मिलित होंगे। बात समझ में आ गई? दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है? एक के पास सर्वर सबका अलग अलग है और दूसरे के पास जो है एक ही सर्वर से बहुत सारी चीज़ें इंटरकनेक्टेड है। क्लियर इतनी बात? इसको नोट कर लिया। वो तो अभी सब एग्जाम्पल मैं आपको बताने वाला हूँ ना, ठीक है। इसके बाद दूसरा हम सब एग्जाम्पल ही देखने वाले हैं। इसको मिटा दूं, ठीक है। <clears throat> देखो जो आप पीसी का बोल रहे हो ना, वो आ जाएगा पीएएन के अंदर, पर्सनल एरिया नेटवर्क। क्या हो जाएगा? पीसी कंप्यूटर का पर्सनल एरिया नेटवर्क, ठीक, वो आपका पर्सनल हो गया। अगर आपने जैसे कहा कि किसी स्कूल की बिल्डिंग के लिए अगर हम या किसी कॉलेज के कैंपस के लिए अगर हम लेना चाहें तो वो भी एक तरीके का क्या है, पर्सनल नेटवर्क ही है, ठीक है। पर्सनल नेटवर्क उस एरिया, पर्टिकुलर एरिया के लिए पर्सनल नेटवर्क है, तो हम उसको ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से देख सकते हैं, ठीक है। तो वो अभी सब सारे टाइप में आपको बता रहा हूँ। अब देखो इतने सारे जो सिस्टम है मेरे पास, उन सभी को मैंने जो इंपॉर्टेंट है इसमें से, है ना, उन नेटवर्क को हम पांच छह नेटवर्क को यहाँ पर हम पढ़ेंगे, ठीक। तो सबसे पहला तो है हमारे पास लेन। सबसे पहला कौन सा है? लेन। लेन का मतलब क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक, ये तो हम सबने पढ़ा हुआ है, लोकल एरिया नेटवर्क। ये लेन का मतलब ये भी क्या है, एक नेटवर्क है। दूसरा होता है मेन। मेन का मतलब बताओ।
Multiple area network.
हाँ, मेट्रो, मेट्रोपॉलिटियन, ठीक है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ठीक, ये दूसरा हो गया मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, ये दूसरा हो गया। लेन मेन, इसके बाद आता है वेन, डब्ल्यू ए एन, इसका मतलब क्या होगा बताओ जरा।
Wide area.
वाइड एरिया नेटवर्क, इसका मतलब हो जाएगा, हाँ ठीक है, very good, wide area network, ये अगला हो गया नेक्स्ट, ठीक। इसके बाद एक होता है वेन के बाद आएगा आपका डब्ल्यू लैन। ये कौन, ये कौन सा आता है? डब्ल्यू लैन। डब्ल्यू लैन का मतलब, डब्ल्यू का मतलब यहां पर क्या है? वायरलेस। डब्ल्यू का मतलब क्या है? वायरलेस, और लैन का मतलब तो पता ही है, ठीक है। तो वायरलेस,
सर वाईफाई क्या होता है?
वायरलेस वाईफाई,
वाईफाई भी तो वही होगा ना सर?
हाँ तो वो तो इसी में आएगा ना वाईफाई भी, बिल्कुल इसके अंदर पर्सनल भी होता है, पब्लिक भी होता है, दोनों प्रकार का होता है वो, ठीक है।
इसके अंदर आएगा।
तो वायरलेस लोकल area network. देखो ये जो लेन होता है ना, ये तो बहुत पहले होता था, अब तो ऐसा कुछ होता भी नहीं है, अब तो सारे कुछ वायरलेस ही है जनरली। पर पहले जो लेन होता था उस, उनको कनेक्ट करने के लिए एक लेन केबल आती थी, है ना, उस केबल को भी लेन केबल कहा जाता था। तो इस वजह से हम उसको कहते हैं कि वो वायर के थ्रू काम होता था, पर अब तो सारा कुछ वायरलेस वैसे ही हो चुका है, ठीक है। तो डब्ल्यू का मतलब है वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क। अब देखो यहाँ पर वायरलेस का क्या मतलब है, जैसे कि हम मोबाइल चला रहे हैं, ये तो वायरलेस है ही, वाईफाई मान लो लगा हुआ है, ये भी क्या है, वायरलेस है। बट वो जो वाईफाई जो कनेक्ट हुआ है बिल्डिंग से ऊपर से, वो वायरलेस नहीं है। अभी हम वायरलेस की जो बात कर रहे हैं, वो ये जो वायरलेस नेटवर्क की जो हम बात कर रहे हैं ना, इसमें कम्प्लीटली क्या है, वायरलेस है। वाईफाई है, हमारा मोबाइल भी जो चल रहा है उसमें भी बहुत जगह केबल का यूज़ होता है, ठीक है। जैसे वाईफाई भी कहीं पर लगा हुआ है तो उसमें भी केबल का यूज़ तो होता है जो कनेक्शन करके जाता है। हाँ, ये ज़रूर है कि उस वाईफाई से हमारे फ़ोन तक कोई केबल नहीं है, ठीक है, बाकी केबल तो है, पर यहाँ पर तो क्या है, पूरी तरीके से वायरलेस है वो, है ना, मतलब कि केबल उसमें कहीं पर भी यूज़ नहीं होती है, ठीक। इसके बाद देखो अगला, अगला है हैन। हैन का मतलब क्या है, हैन का मतलब है होम। एच का मतलब क्या है यहाँ पर, home, home area network, home area network, ठीक है। होम के बाद एक और है PAN, P A N. PAN का मतलब क्या हो जाएगा, पर्सनल, ठीक है। जो अभी आपने क्वेश्चन पूछा था ना, personal, personal area network.
Sir home और वो तो एक ही हो गया ना फिर।
कौन सा?
होम और पर्सनल।
नहीं, होम में एक से ज़्यादा मेंबर भी हो सकते हैं। जैसे जब हम वाईफाई लगाते हैं घर में तो घर के जितने सदस्य वो सब यूज़ करते हैं। पर्सनल का मतलब सिर्फ मेरा है, मेरे अलावा किसी का नहीं।
नेटवर्क थोड़ा बड़ा होता है होम नेटवर्क।
वो सब बता रहा हूँ मैं अभी इनके बारे में, है ना। अभी तो खाली ये नाम लिखो, जल्दी जल्दी लिख लो इन सबको। लिख लिए सभी ने? पीछे वाले दिखाई देता है तुम लोगों को? हाँ हाँ। अब देखो एक एक की बात करते हैं हम। लोकल एरिया नेटवर्क मैं मिटा रहा हूँ ये नीचे वाला, है ना। इसके बाद मैंने मिटा दिया, अब मैं पूछूंगा आप लोगों से ही कि मैंने क्या लिखा था यहाँ पर, है ना। तो दिमाग में ध्यान रखना, थोड़ा सा भूल नहीं जाना। Local area network, local area network का मतलब है कि देखो अब ये जो नेटवर्क है, ये नेटवर्क का बेसिकली जो हम कहें कि बेस्ड है वो तो सबका एक जैसा ही है, केवल इनकी रेंज में फ़र्क है अलग अलग, ठीक है। जैसे लोकल एरिया की अगर मैं बात करूंगा तो इसकी जो रेंज है वो लगभग एक से लेकर के ज़्यादा से ज़्यादा, नहीं सिटी तो बड़ी चीज़ हो जाएगी, ये सिर्फ एक से डेढ़ किलोमीटर या दो, दो किलोमीटर तक ही होता है। किसी छोटे शहर की अगर हम बात करें तो वो हो सकता है, पर एक या दो किलोमीटर के एरिया वाले क्षेत्र को हम शहर तो नहीं कहेंगे, है ना, वो तो विलेज की उसमें ही आएगा कैटेगरी में। तो लोकल एरिया नेटवर्क जो है इसकी रेंज या इसका जो नेटवर्क का पूरा एरिया होता है वो कितना होता है, ज़्यादा से ज़्यादा वन से लेकर के वन पॉइंट फाइव किलोमीटर, ठीक है, वन से लेके 1.5 किलोमीटर, ये ऐसे स्क्वायर में होता है, है ना, स्क्वायर किलोमीटर में लिख देता हूँ, मतलब कि एक से लेकर के डेढ़ किलोमीटर तक का जो एरिया है उसी में आप लेन का यूज़ करते हो, ठीक। अब इसमें मान लो आपके 10 या 20 या जो भी जितने भी कंप्यूटर्स हैं सभी को आपस में हम कनेक्ट करेंगे किससे, लेन के थ्रू केबल आती है उससे कनेक्ट करेंगे, ठीक। अच्छा, तो इसमें क्या बड़ा एरिया नहीं हो सकता क्या भाई? कनेक्ट तो कर ही रहे हैं और केबल पे केबल जोड़ते जाओ और एरिया बड़ा कर दो, ऐसा क्यों नहीं होता है? एक या डेढ़ किलोमीटर से ज़्यादा इसको हम क्यों नहीं बढ़ा सकते?
स्पीड कम हो जाएगी।
बहुत सारी चीज़ें, जैसे केबल कनेक्शन जो अब हम लेते हैं ना घर की टीवी के लिए, तो उसमें भी जगह जगह पर एम्पलीफायर लगाने पड़ते हैं। भाई जहाँ से केबल आ रहा है वहाँ से आखिरी घर तक जो है सिग्नल को ले जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एम्पलीफायर्स जगह जगह लगाने पड़ते हैं, ठीक है। तो वैसे ही जितना एरिया बड़ा होता जाएगा सिग्नल वीक होते जाएंगे, मतलब स्पीड कम होती जाएगी, प्रॉपर काम नहीं होगा। इसीलिए हम इसको छोटे एरिया में ही लगाते हैं। हाँ, अगर आपको एरिया बड़ा करना है तो फिर आप क्या करोगे कि दूसरा एरिया बनाओगे डेढ़ किलोमीटर का और उसमें फिर ये सब फिट कर दोगे। बात समझ में आ गई? पर इसी को हम एक्सटेंड नहीं कर सकते, इसी को बढ़ा नहीं सकते, ठीक। इससे ज़्यादा अगर बढ़ेगा तो वो फिर वो उसमें चला जाएगा वेन में, या उसमें एक और हमने पढ़ा ना इसके बाद लोकल एरिया के बाद कौन सा पढ़ा था, मैन, मैन, मैन में चला जाएगा, ठीक।
Metropolitan
तो पहली चीज़ क्लियर हो गई, ये हो गया। अब इसके बाद वाला कौन सा था बताओ जरा,
metropolitan area network.
मैन, है ना। मैन मतलब मेट्रोपॉलिटन, मतलब कि यहाँ पर अब जो एरिया है इससे बड़ा है, लगभग इससे हम कह सकते हैं कि ये 100 किलोमीटर के एरिया तक ये फैला होता है। कितने किलोमीटर के एरिया तक? 100 किलोमीटर। मतलब कि कोई भी बड़ी सिटी है ना, कोई भी बड़ी सिटी जो है, दिल्ली बॉम्बे जैसी भी, ये सब उसके अंदर आ जाती है, ठीक है। चाहे वो हमारा इंदौर हो, चाहे कोई भी, वही उसके नाम में ही क्या है, मेट्रो, मेट्रो सिटीज़ हम बोलते हैं ना, तो उससे आप उसको याद रख सकते हो कि मेट्रो सिटीज़ है। मेट्रो सिटीज़ का मतलब बहुत बड़ा शहर है। उस पूरे एरिया को, अब उसमें तो हज़ारों कंप्यूटर्स होंगे, हज़ारों सिस्टम्स होंगे, उन सभी को जो है हम इस तरह के से मेन जो होता है उससे कनेक्ट आपस में कर सकते हैं, ठीक। ये हो गया। अब इसके बाद कौन सा था बताओ?
Wide
Wide area network. Wide area network में क्या होगा? वाइड एरिया नेटवर्क, लगाओ जरा दिमाग, क्या होगा वाइड एरिया नेटवर्क? हाँ, अब कंट्री की बात करेंगे हम, अभी शहर की बात करी हमने, अब कंट्री की बात करेंगे। एक कंट्री को दूसरी कंट्री से कनेक्ट करेगा, मतलब कि एक वर्ल्ड और कंट्रीज के बीच में क्या करेगा, ये पूरा कनेक्शन बना देगा, ठीक है। तो वाइड तभी होता है बहुत बड़ा। तो वाइड का मतलब मैं यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, दो चीज, एक तो कंट्री मतलब कोई भी देश, और दूसरा क्या लिख सकता हूं, विश्व, वर्ल्ड, ठीक है। कंट्री और वर्ल्ड, ये दो चीजें जो है इसके अंदर हम लिख सकते हैं वाइड एरिया नेटवर्क के अंदर, जिसमें विश्व और कोई भी बड़ा से बड़ा देश हो उसको जो है हम इसके अंदर कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक। देखो अब ये सब चीज़ें इतनी आसान अब क्यों हो गई है, उसका कोई रीज़न बता सकता है क्या?
सैटेलाइट की वजह से। किसकी वजह से? सैटेलाइट। इसीलिए ये सब चीज़ें इतनी आसान हो गई है, नहीं तो पहले ये सब इतना आसान नहीं था, क्योंकि बहुत बड़े बड़े देश है। इंडिया ही कितना बड़ा देश है। अगर सैटेलाइट नहीं होते तो इंडिया इंडिया तो खैर फिर भी छोटा है, है ना, विश्व में फोर्थ पोजीशन पर आता है शायद, क्षेत्रफल में कौन सी पोजीशन पर आता है? सेवन्थ में आता है, सातवें नंबर पर आता है, है ना, उसके सेवन्थ में, मतलब एरिया के हिसाब से। वैसे उसमें अगर देखें हम दूसरी चीज़ों में तो थर्ड फोर्थ पर भी है वो कई जगहों पर, पर एरिया के हिसाब से सेवन्थ पर है। तो आप सोचो जरा कि हाँ पॉपुलेशन में तो सेकंड है, ठीक है। तो रशिया, आप देखो रशिया तो इतना बड़ा देश है कि जिसके अंदर टाइमलाइन भी दो है, है ना। टाइमलाइन पढ़ी थी हमने, टाइमलाइन भी कितनी है? दो है, दो समय क्षेत्र चलते हैं उसके अंदर। दूसरी चीज़, वो दो महाद्वीपों में फैला हुआ है, यूरोप में और एशिया में है, है ना। तो अब ऐसे एरिया में अगर ये लेन वेन का कोई मतलब ही नहीं रहता अगर जब तक सैटेलाइट काम ना कर रहा हो। सैटेलाइट की रेंज इतनी ज़्यादा क्यों होती? क्योंकि बहुत ऊंचाई पे होता है, है ना, ऊंचाई की वजह से वो रेंज देता है और इसी वजह से ये सब चीज़ें पॉसिबल हो पाई। ठीक, चलो इसके बाद बोलो कौन सा था? डब्ल्यू लेन, ठीक है, डब्ल्यू लेन। डब्ल्यू लेन का भी जो क्षेत्रफल है वो इसके बराबर ही होता है, ठीक है, बस इसमें अंतर क्या होता है, इसमें कोई केबल यूज नहीं होती, ठीक है। अंतर सिर्फ क्या है कि ये वायरलेस है, इसके अंदर कोई भी केबल यूज नहीं होगी, ठीक है, बाकी एरिया में कोई अंतर नहीं होगा। वॉकी टॉकी तो रेडियो से चलता है, वो इंटरनेट नहीं है, ठीक है। वॉकी टॉकी तो रेडियो है, हाँ, तो वॉकी टॉकी का बता रहा था, वॉकी टॉकी रेडियो से चलता है, ठीक है, उसके अलग अलग चैनल्स होते हैं, वो इंटरनेट में नहीं है। अगला बोलो पेन। पेन का मतलब क्या होगा? पर्सनल, पर्सनल पीसी, ठीक है, पर्सनल कंप्यूटर जो होता है वो पेन के अंदर आ जाएगा, ठीक। तो उसमें तो ज़्यादा कुछ समझाने की जरूरत ही नहीं है। इसके बाद बोलो हैन। हैन का मतलब होम, ठीक है। अगला है हैन। हैन का मतलब है home area network. Home area network, आप जितना बड़ा आपका होम है, है ना, उसके हिसाब से आप उसको सेट कर सकते हो, ठीक है। होम के लिए, घर के लिए ये यूज़ होता है। अब घर आपका कितना भी बड़ा, उसकी रेंज तो एक डेढ़ किलोमीटर ही रहती है इसकी भी, है ना, मतलब बहुत बड़ी रेंज होती है होम के हिसाब से। पर अब आ, किसी के पास पासवर्ड ही नहीं है तो वो उसका यूज़ कर पाएगा क्या? नहीं कर पाएगा। इसीलिए हम उसको क्या कहेंगे कि ये एक घर के लिए हमारा पर्टिकुलर सेपरेट नेटवर्क है। अगर हम किसी को बताएंगे तो ही वो यूज़ कर पाएगा, अदरवाइज यूज़ नहीं कर पाएगा, ठीक। इसके बाद बोलो क्या था? नहीं, वाईफाई की तो सौ मीटर के आसपास ही होती है, सौ मीटर भी क्या नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा तीन चार सौ मीटर तक भी होती कभी कभी। ये तो अलग अलग टाइप है। जो अभी कनेक्शन हम पढ़ेंगे ना इंटरनेट के, आपने सुना होगा ना एयरटेल का एक एड आता है, उसमें जैसे हम लोग पाँच सौ, छः सौ या सात सौ रुपये देते हैं तीन महीने के डाटा का, वहाँ पर जो है तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार के भी कनेक्शन मिलते हैं। वही सेम चीज़, उसका अंतर क्या होता है रेंज में और स्पीड में, ठीक है। उसकी रेंज बहुत बेहतरीन होती है और उसके बाद में उसका जो स्पीड है वो भी बहुत अच्छा होता है, ठीक है। और वैसे ही जैसे एक सैटेलाइट फ़ोन आता है, जो जनरली, अ, जो हमारी गवर्नमेंट्स के लोग होते हैं, मिलिट्री वाले, वो यूज़ करते हैं। वो कहीं पे भी सिग्नल पकड़ लेता है, ठीक है, क्योंकि वो डायरेक्ट किससे चलता है, सैटेलाइट से चलता है। तो उसकी रेंज में और हमारे जो मोबाइल है इनकी रेंज में ज़मीन आसमान का अंतर है, ठीक है। तो वैसे ही इसमें भी कई तरीके के टाइप आपको मिल जाएंगे, जैसे आप, अ, लेना चाहो, है ना, अलग-अलग रेंज के हैं। अ, मैक्सिमम ये भी एक डेढ़ किलोमीटर से ज़्यादा आपको फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करेगा, ठीक है। चलो इसके बाद बोलो भाई, जो बड़े-बड़े करोड़पति लोग होते हैं उनके तो घर भी बहुत बड़े-बड़े होते हैं। आप देखोगे कि, अ, दस एकड़ बीस एकड़ में फैले हुए होते हैं, तो वो उनके लिए भी एक घर ही है, है ना। तो होम एरिया नेटवर्क, आ, हम चाहें तो उसको रख सकते हैं उसमें, पर वो आएगा कमर्शियली, है ना। जैसे कि खेती करने की ज़मीन पे आप कुछ कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते हो, मतलब सेलिंग के हिसाब से। वैसे ही, आ, कोई की अगर मान लो किसी की दुकान है उसके घर में, तो वो बिजली का कनेक्शन भी उसको अलग-अलग लेना पड़ता है, एक कमर्शियल पर्पस के लिए और एक होम के लिए, दोनों के चार्जेस अलग-अलग होते हैं। तो वैसे ही इसका भी है, ये रेंज तो आपको दे देगा coaching की पूरी, बट ये लीगल नहीं होगा, है ना। मतलब अगर आपको लीगली करना है तो आपको कमर्शियल वाला कनेक्शन लेना पड़ेगा। बात समझ में आई? चलो अगला बोलो, प्रोटोकॉल, है ना। प्रोटोकॉल का मतलब होता है रूल, या हम लिख सकते हैं सेट ऑफ रूल, नियमों का एक समूह है। ये क्या है? नियमों का एक समूह। भाई जैसे हम सुनते हैं ना जनरली कि, अ, बड़े-बड़े जो नेता होते हैं या प्रधानमंत्री है, इनके लिए प्रोटोकॉल्स हैं कि प्रोटोकॉल्स के अकॉर्डिंग चलेंगे। कोई सरकारी नियम होते हैं, जैसे आप कोर्ट में केस लड़ने जाओगे तो उसके नियम हैं कि आपको ऐसे ऐसे ही करना पड़ेगा, उसके अलावा वो काम आपका नहीं होगा। अगर बैंक में अकाउंट खोलना है तो आपको सारा प्रोसीजर से चलना पड़ेगा। तो एक प्रोसीजर या एक ग्रुप ऑफ या सेट ऑफ रूल्स, है ना, नियमों का एक समूह है जो हमको उस काम को करने में मदद करेगा, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। जैसे मान लो मुझे मान लो कोई वेबसाइट खोलनी है तो उसके लिए प्रोटोकॉल है, उसी के हिसाब से मुझे चलना पड़ेगा। अगर मुझे कोई फाइल किसी को सेंड करनी है तो उसके हिसाब, उसके लिए भी क्या है, पूरा रूल्स हैं कि मुझे कैसे कैसे फाइल उसको सेंड करनी है, किसी को ईमेल भेजना है, ठीक, या इसी तरीके का कोई भी काम अगर यहाँ पर करना हो तो सबके लिए क्या है, प्रोटोकॉल्स है, ठीक है। तो प्रोटोकॉल का मतलब क्या है, नियमों का एक समूह, सेट्स ऑफ रूल्स, ठीक। चलो अब देखो, तो प्रोटोकॉल भी सैकड़ों टाइप्स के हैं, जैसे कि अभी हमने इसमें देखा नेटवर्क में, वैसे भी प्रोटोकॉल भी क्या है, नहीं प्रकार तो बहुत सारे हैं, मतलब, अ, प्रोटोकॉल्स बहुत सारे हैं, पर हमने उनको डिवाइड कर रखी कैटेगरीज में उनकी स्टडी के लिए, है ना। जैसे हर जगह पर क्लासिफिकेशन हम पढ़ते हैं, साइंस में कहीं पर भी, बायो में पढ़ते हैं, केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, फिजिक्स में पढ़ते हैं, वैसे यहाँ पर भी क्लासिफिकेशन कर दिया गया है किसके लिए, ताकि हमको उसको पढ़ना आसान हो जाए, ठीक। तो इनको मेजर चार कैटेगरी में बांटा गया है। जितने भी प्रोटोकॉल्स हैं उन सभी को कितनी कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, चार कैटेगरी में, ठीक। और उन कैटेगरी को लेयर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, लेयर। तो पहली जो कैटेगरी है वो है एप्लीकेशन लेयर, एप्लीकेशन लेयर, ये पहली कैटेगरी, ठीक। दूसरी जो कैटेगरी है हमारे पास वो है ट्रांसपोर्ट लेयर, ट्रांसपोर्ट लेयर, ठीक। तीसरी जो कैटेगरी है वो है इंटरनेट लेयर, इंटरनेट लेयर। और लास्ट जो कैटेगरी है वो है हमारे पास लिंक लेयर, लिंक लेयर। ये चार कैटेगरीज है, ये प्रोटोकॉल के टाइप नहीं है, है ना। ये चार कैटेगरीज में हमने प्रोटोकॉल को क्या कर रखा है, डिवाइड कर रखा है, ठीक है। अब एक कैटेगरी में बहुत सारे प्रोटोकॉल आ सकते हैं, दूसरी में बहुत सारे आ सकते हैं, इसमें भी आ सकते हैं, इसमें भी आ सकते हैं, ठीक। तो कल जब मैंने आपको बताया था एक वो पूरा साइट लिख के, तो उसमें प्रोटोकॉल मैंने किसको कहा था, एच टी टी पी एस को, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और एस का मतलब सिक्योर्ड, ठीक है। तो थोड़ा सा याद रखा करो, हाइपर टेक्स्ट वो हमारा एक सिंपल सा प्रोटोकॉल था, है ना, जो कि हमने कल पढ़ा था। अब देखो इन अलग अलग कैटेगरीज में आपको मैं कुछ एग्जांपल्स दे रहा हूं। एप्लीकेशन लेयर में सबसे पहला एग्जांपल हमारा वही है एच टी टी पी, दूसरा है एच टी टी पी एस, ठीक। इसके बाद में एफ टी पी है ना, इसके बाद में एक आता है पी ओ पी। इन सबके ना, नाम मतलब अभी मैं आपको बताता हूँ, ठीक। और एक आता है इसमें एस एम टी पी। ये ऐसे तीन चार है, उसमें बहुत सारे हैं, पर जो इंपॉर्टेंट है वो हम लिख रहे हैं, ठीक है। तो H T T P, H T T P S, F T P, P O P, S M T P, ठीक। इसके बाद मैं आगे चलूँ, अच्छा एप्लीकेशन लेयर का मतलब क्या है, एप्लीकेशंस, ठीक है। एप्लीकेशन समझ रहे हो, एप्लीकेशन का मतलब, ठीक है, इनको बताने की तो ज़रूरत ही नहीं है। ये ट्रांसपोर्ट है, ये इंटरनेट है और ये लिंक है, ठीक। चलो फिर आगे देखो तो ट्रांसपोर्ट में टीसीपी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये जितने भी प्रोटोकॉल है उसमें से ये जैसे ये दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो ये दो तो ये हो गए, एक ये हो गया, एक इसमें आएगा आईपी, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आएगा आईपी, आईपी के दो तीन वर्जन है, है ना, आईपीवी फोर और आईपीवी सिक्स, ठीक। लिंक लेयर की अगर मैं बात करूं तो पीपीपी एक इसके अंदर है और एक है एआरपी, ठीक। इसमें एक और आता है यूडीपी। ये कुछ प्रोटोकॉल्स के मैंने यहाँ पर नाम लिखे हैं जिनके बारे में अभी हम डिटेल में बात करने वाले हैं। इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट ये ये देखो, एक दो, ये तीन और ये वाला चार, ठीक। ये तो सब इसी के वर्जन है, ठीक है। आईपी का मतलब इसी के वर्जन से। नहीं, यूआरएल का मतलब तो वो पूरा एड्रेस हो गया आपका, जिसमें साइट का नाम भी आ गया, सब डोमेन नेम भी आ गया, है ना, सारा कुछ आ गया। ये जो प्रोटोकॉल है ये तो आगे के सिर्फ जो हमने कल लिखा था ना एच टी पी पी, जिसको हमने प्रोटोकॉल कहा था, उस प्रोटोकॉल की बात हो रही है बस। बाकी का जो साइट का नेम है उसकी बात नहीं कर रहे हैं अभी। पहले एच टी पी पी का फुल फॉर्म बताओ मुझे कोई। हाइपर टेक्स्ट चलो ये मिटा दूं, बाकी की सब चीजें एक एक के ऊपर हम बात करते हैं। तो देखो भाई, H T P, H T T P का मतलब है hyper text, hyper text transfer protocol, ठीक। अच्छा, दूसरे का नाम क्या हो जाएगा? केवल इसमें क्या लगाना है हमको? सिक्योर, ठीक है, ये सिक्योर लगा दिया। ये दोनों का ही यूज होता था, ठीक है, पहले इसका यूज होता था, ये सेफ नहीं था इसीलिए इसको सिक्योर कर दिया गया। इसका मतलब टेक्स्ट ट्रांसफर, इसका काम क्या है? टेक्स्ट को ट्रांसफर करना, ठीक है। जो भी चीज़ हम लिखते हैं उसको वेब पेज के ऊपर ट्रांसफर करना, मतलब एक तरीके से ये फेस होता है किसी भी, जैसे ही आप ओपन करते हो ना कोई भी चीज़ तो उसका फेस होता है ये, ठीक। अच्छा, एफटीपी का मतलब है file, file transfer, file transfer protocol, ठीक। मतलब एक फाइल को हम एक जगह से दूसरी जगह पर जब ट्रांसफर करते हैं तो उस, उसको हमको किन किन रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा, है ना। एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने के लिए किन किन नियमों का पालन करना पड़ेगा, उसी को हम कहेंगे फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, है ना। जैसे एक कैदी को एक जेल से दूसरी जेल ले जाना हो तो बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन होते हैं ना, रूल्स, वैसे ही यहाँ पर भी एक फाइल को दूसरी फाइल। अच्छा, ये सब चीज़ें हमारे आ, काम की कुछ भी नहीं है इसमें से, है ना, कि हमको ऐसा कुछ नहीं है कि एक अगर हमने कोई किसी को फाइल सेंड की तो उसके लिए हमको बहुत सारे नियम पालन करना पड़ा। ये काम जो है ये तो ऑलरेडी उसमें फिक्स्ड है, वो ऑटोमेटिक जो है उसको करता है और हमारा काम जो है आसान बनाता है, ठीक। अगला बोलो, पीओपी का मतलब है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। पीओपी का मतलब क्या है? Post office protocol. अब ये क्या करता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल?
पोस्ट ऑफिस के यूज में आता हूँ पोस्ट ऑफिस के यूज में आता हूँ।
हम्म नहीं, ये पोस्ट ऑफिस उसका नाम है पर ये उस सीरीज में नहीं आता। ये क्या करता है, जो चीज हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है, उसको रिकवर कैसे करना है उससे संबंधित नियम बताता है, ठीक है। पोस्ट का मतलब होता है बाद वाला, है ना, मतलब जो डिलीट हो चुका है, हमने कुछ चीजें डिलीट कर देते हैं तो वो रिकवर भी हो जाती हैं।
पास्ट की बात कर रहा है।
हाँ, सर्वर, सर्वर से ये चीजों को क्या कर सकता है, रिकवर कर सकता है। तो इसके आगे मैं लिख देता हूं कि सर्वर से क्या कर सकता है, ये रिकवर कर सकता है, रिकवर कर सकता है किसी भी फाइल को, ठीक है। फाइल हो, वीडियो हो, इमेज हो, उन सभी को कंप्यूटर की भाषा में हम फाइल ही बोलते हैं, ठीक है, चाहे वो ईमेल हो। तो पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल सर्वर से रिकवर कर सकता है, कोई भी आपने चीज़ों को डिलीट अगर कर दिया है उसके बाद भी वो उसको रिकवर कर सकता है, ठीक। इसका मतलब लिखो simple mail transfer protocol.
Simple mail transfer protocol, simple mail transfer protocol, ठीक। इसके भी नाम से ही क्लियर है ये क्या करेगा, किसी भी मेल के ट्रांसफर के लिए संबंधित जो रूल्स है उसको आपको बताएगा, ठीक है। ये हो गया। तो ये सब किसके अंदर आ रहे हैं, एप्लीकेशन लेयर के अंदर, ठीक। इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है ये ऊपर वाले दोनों हैं जो हमको याद रखना है, ठीक है, और जो याद हो ही गए होंगे आपको अभी तक, ठीक। चलो फिर इसके बाद मैं आगे चलूं तो ट्रांसपोर्ट लेयर में कौन कौन से लिखे थे मैंने, बताओ जरा। टीसीपी, उसका फुल फॉर्म लिखो, transmission control protocol, it is most important. क्यों है वो अभी मैं बताता हूं। चलो तो ये लिखा मैंने टीसीपी, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। इसका क्या काम है, देखो जब भी हम कोई मैसेज किसी को भेजते हैं, है ना, मान लो आपने कोई भी मैसेज भेजा, कोई भी आपने हाय हेलो का कोई भी मैसेज आपने किसी को अगर भेजा, तो वो जो मैसेज आप भेजते हो वो एज इट इज़ नहीं जाता उसके पास, ठीक है। वो क्या करता है, पहले उस मैसेज को टुकड़ों में तोड़ देता है। कौन तोड़ता है, ये टीसीपी। जैसे मान लो एक एग्जाम्पल इसमें बहुत चलता है, वही मैं बताता हूँ आपको। जैसे किसी ने किसी को मैसेज भेजा आई लव यू बाबू, है ना, ऐसा मैसेज भेजे जाते हैं लोगों के द्वारा, तो ये एक मैसेज है आई लव यू बाबू। अब इसको अगर एक पर्सन ने दूसरे पर्सन को भेजा तो ये मैसेज एज इट इज़ उसके पास नहीं जाएगा, ये पहले उसको क्या करेगा, टुकड़ों में तोड़ देगा। कौन तोड़ेगा, टीसीपी, है ना। उसका यही काम है कि जैसे ये मैसेज आया, इस मैसेज को ये टीसीपी ने कई सारे पार्ट्स में तोड़ दिया, मतलब आई को अलग कर दिया, है ना, एल ओ को अलग कर दिया, ई को अलग कर दिया, इस तरीके से जैसे वो चाहे वैसे, जैसा उसको कंफर्टेबल लगेगा वैसा वो उसको क्या कर देगा, ब्रेक डाउन। और जब ये उस जगह पर पहुंच जाएंगे जहां पर इनको पहुंचना है, तो उन सबको क्या करेगा, वापस इकट्ठा कर देगा, जोड़ देगा, और इस वजह से वो व्यक्ति उसको क्या कर सकेगा, आसानी से पढ़ सकेगा, ठीक है। मतलब पहले तोड़ेगा और फिर क्या करेगा, जोड़ेगा। अब जब जोड़ना ही था तो तोड़ा क्यों, और जब तोड़ दिया था तो जोड़ा क्यों? ये ताकि जो मैसेज यहाँ से जा रहा है, है ना, वो मैसेज इजीली वहाँ तक पहुँच जाए। भाई ट्रांसफ़र के लिए जो फाइल है, है ना, उस फाइल को या किसी भी मैसेज को कंफर्टेबल करने के लिए उसके रूट के हिसाब से, नेटवर्क के हिसाब से, जैसा भी उसको उचित लगता है वैसे वो उसको पार्ट्स में डिवाइड करके फिर भेजता है। उससे दो फायदे हैं, एक तो वो इजीली पहुंच जाता है और दूसरी चीज़ बीच में जो हैकर्स होते हैं, है ना, वो उसको डिकोड नहीं कर सकते हैं, मतलब उसको पढ़ नहीं सकते हैं, जिसने आप आपने जिसको भेजा है वही उसको पढ़ सकेगा, ठीक। अच्छा, ये चीज़ हो गई पहला। दूसरा ये इंपॉर्टेंट इसके साथ क्या चीज़ है कि ये आईपी के साथ मिलके काम करता है। किसके साथ? आईपी के साथ। आईपी के बिना इसका काम नहीं हो सकता। आईपी का मतलब क्या होता है?
आईपी एड्रेस एक वर्ड सुना होगा सबने, क्या होता है आईपी एड्रेस? हाँ, जैसे कि हम सबके आधार कार्ड है, सबका एड्रेस है, वैसे ही हर जो इंटरनेट कनेक्शन है या कोई भी डिवाइस है, जैसे मोबाइल है, लैपटॉप है, आपने कोई नया खरीदा तो उसका एक आईपी एड्रेस होता है। आईपी का मतलब है इंटरनेट प्रोटोकॉल। आईपी का फुल फॉर्म क्या है? Internet protocol. तो वो सभी का एक सेपरेट, जैसे गाड़ी का भी चेचिस नंबर होता है ना, उसके इंजन का इंजन नंबर होता है, वैसे ही इसका भी एक नंबर होता है जिसके थ्रू हम पता कर सकते हैं कि कोई पर्टिकुलर फाइल कहाँ से आई है या किसको भेजी गई, उसका सोर्स ढूंढा जा सकता है, है ना। जैसे कि व्हाट्सएप पे मान लो किसी ने कुछ अफवाह फैला दी, है ना, जिससे कुछ नुकसान हो गया, तो अब वो शुरू किसने किया था उसको अगर ढूंढना है तो हमको क्या ट्रेस करना पड़ेगा? आईपी एड्रेस। ये क्राइम शो में बहुत दिखाते हैं इस चीज़ को, है ना। तो आईपी के बिना ये काम नहीं कर सकता, ठीक है। आईपी, आईपी का मतलब क्या है? इंटरनेट प्रोटोकॉल, इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक। अब ये प्रोटोकॉल क्या करेगा कि ये आईपी ही इसको बताएगा कि ये जो मैसेज आपने तोड़ा है और फिर इसको जोड़ा है तो ये भेजना कहाँ पर है, है ना। ये तो तोड़ने और जोड़ने का काम करेगा, और आईपी इसको क्या बताएगा कि आपको इस जगह पर इसको जाकर के भेजना है। बात समझ में आ गई? एड्रेस देने वाला कौन है? आईपी, ठीक। और उसको पहुंचाने वाला कौन है? क्लियर, ठीक।
तो बार बार चेंज होते रहता है ना सर आईपी तो।
नहीं, देखो आईपी में भी तीन चार टाइप है। एक होता है डायनेमिक आईपी और एक होता है स्टेटिक आईपी। स्टेटिक आईपी जो होता है वो चेंज नहीं होता है, एक बार जो आपका है वही रहेगा। हम सभी लोगों का जनरली स्टेटिक आईपी ही होता है, ठीक है। डायनामिक आईपी तो आ, कुछ स्पेशल केसेस में स्पेशल लोगों के लिए होता है जिनकी सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, या फिर ये वो लोग बना सकते हैं जिनको इस फील्ड का नॉलेज होता है, है ना। जैसे कि हम देखते हैं ना कि कुछ लोग जो क्राइम शो में हमने देखा है कि मोबाइल से अपना मोबाइल का लोकेशन वो जंप करा लेते हैं, है ना। मतलब अगर वो दिल्ली में खड़े हैं तो पुलिस को दिखेगा कि मुंबई में खड़े हैं, ठीक है, और अगर मुंबई में है तो लगेगा कि केरल में चले गए। इस तरीके से लोकेशन को वो क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं। तो वो सब लोग जो जानकार लोग हैं, जिनको ये सब चीज़ें बनाने का काम है जिनका, वो ऐसा कर सकते हैं। हालांकि आईपी हम लोगों के लिए सब एक ही होता है, एक मोबाइल का एक ही आईपी है, वो चेंज नहीं होगा, वो स्टेटिक आईपी है, है ना। डायनेमिक आईपी चेंज हो सकता है। फिर एक पब्लिक आईपी भी होता है, ठीक, और एक पर्सनल आईपी भी होता है, वो सब अलग अलग होते हैं, वो भी आगे मैं आपको बताऊंगा, ठीक। तो आईपी हो गया। अब आईपी जो है बहुत ही कॉमन जो है इंटरनेट प्रोटोकॉल है। ये जो पहले बना शुरू शुरू में, ठीक है, शुरू शुरू में जब बना 1970 के आसपास ही ये बन चुका था। उस समय क्या होता था कि जनरली ज़्यादा लोगों के पास कोई कनेक्शन तो थे नहीं, है ना। तो ये दो डिजिट में केवल आईपी नंबर देता था। कितने डिजिट में? दो डिजिट में। जैसे मोबाइल नंबर पहले छोटे छोटे होते थे, फिर धीरे धीरे दस नंबर के हो गए, है ना। और फिर जैसे कुछ सीरीज लोगों ने ले रखी थी आइडिया, उसी सीरीज में नंबर देता था। पर अब ऐसा है क्या? नहीं है। उसका रीज़न क्या है कि कनेक्शन इतने सारे हो गए हैं कि सबको सेपरेट करने के लिए कुछ ना कुछ उसका एरिया तो बढ़ाना ही पड़ेगा आपको, ठीक। तो वैसे ही आईपी से जब कंडीशन टेक ओवर नहीं हो रही थी, मतलब कि कनेक्शन इतने ज़्यादा होने लगे कि आईपी को उन्होंने क्या किया, अपग्रेड किया। और आईपी को अपग्रेड करके उन्होंने क्या बनाया, 1970 में आईपीवी फोर बनाया। क्या बनाया, आईपीवी फोर। ये इसी का वर्जन है अगला, ठीक। ये जो है इंटरनेट प्रोटोकॉल जो फोर है, इसने क्या किया, इसने थर्टी टू, थर्टी टू बिट्स बोला जाता है इसको कंप्यूटर की भाषा में, या हम कह सकते हैं अंकों में, बत्तीस अंकों में जो है ये किसी को आईडी देता है, ठीक है। मतलब अगर आपका ये जो आईपी एड्रेस है ये कम से कम कितने अंक का होगा, बत्तीस। किसके हिसाब से, इसके हिसाब से। इसके बाद जो सिक्स वाला आया उसमें एक सौ अट्ठाईस नंबर थे, ठीक। तो ये जो बत्तीस अंक है, इस बत्तीस अंक को ये चार पार्ट में डिवाइड करता है, जिनको बाइट बोला जाता है। ये बिट है और ये क्या है, बाइट। फोर पार्ट में ये डिवाइड करता है, ठीक। अब कितने फोर पार्ट, जैसे मान लो बत्तीस अंक अगर मुझे लिखना है तो आठ आठ के मैं कितने सेट बनाऊंगा, चार, है ना। मान लो ये एक दो तीन चार, ये इस तरीके से आठ नंबर हो गए, एक सेट बन गया। फिर मान लो ये दूसरे आठ नंबर हो गए, ये दूसरा सेट बन गया। इसी तरीके से दो सेट में और बनाऊंगा, मतलब कि आठ आठ के चार सेट बनेंगे, उसको हम बोलेंगे कि चार बाइट है उसके अंदर, ठीक। और टोटल मिला के कितने कैरेक्टर्स है उसके अंदर, थर्टी टू, ठीक। अच्छा, फिर इसके अंदर आ, अल्फ़ाबेट से लेकर साइन से लेकर सारी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, ठीक है। इसमें ऐसा कोई भी किसी से परहेज नहीं है कि भाई ये अल्फ़ाबेट यूज़ करना है या नहीं करना है, ये सब कुछ यूज़ होता है। क्यों? क्योंकि सबको सेपरेट नंबर देने हैं, ठीक। तो ये हो गया। इसके बाद जो लॉन्च हुआ वो हुआ था नाइनटीन नाइंटी नाइन में आई पी वी सिक्स। इसमें जो थे वो कितने कैरेक्टर थे, वन टू एट, एक सौ अट्ठाईस, ठीक।
नाइनटी एट ही है।
हाँ, नाइनटी एटी तो है, उन्नीस सौ अंठानवे यही है, है ना। उन्नीस सौ अंठानवे में लॉन्च हुआ आई पी वी सिक्स, जिसमें एक सौ अट्ठाईस बिट्स थी, मतलब एक सौ अट्ठाईस कैरेक्टर्स थे और सोलह बाइट थी, ठीक। मतलब आठ आठ के कितने सेट थे इसके अंदर, सोलह, आठ आठ के सोलह सेट थे। तो मतलब कि ये और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड था, ठीक है, मतलब कि और ज़्यादा स्पेसिफिक था। ये जितना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा, स्पेसिफिक होगा, ठीक। और ये जो आईपी एड्रेस होते हैं ये सब जनरली क्या होते हैं, स्टेटिक होते हैं। नहीं, एक सौ अट्ठाईस बिट्स है ये, ये बिट्स है, वही तो बोला मैंने, इसीलिए हिंदी इंग्लिश लिखा है मैंने। ये बिट्स है, ये बाइट है। तो बाइट सोलह है और बिट्स कितने हैं, एक सौ अट्ठाईस। यहाँ पर बिट्स कितने हैं, बत्तीस, और बाइट कितने हैं, सिर्फ चार, ठीक है। और जैसे जैसे अब मान लो इन फ्यूचर अगर और किसी की ज़रूरत पड़ी तो इससे भी अपग्रेडेड कोई आईपी एड्रेस आ सकता है, जो लोगों को और ज़्यादा, जैसे जैसे, वैसे तो ये जो है लगभग चार सौ करोड़, ये जो सेट है आपका, ये लगभग चार सौ करोड़ आईपी एड्रेस को आपको कॉम्बिनेशन दे सकता है। कितने करोड़, चार सौ।
और इंडिया पूरे वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है उसके हिसाब से अभी ये उतना उतना मोबाइल ही नहीं है हमारे पास, मतलब तो इस वजह से ये काम कर रहा है, ठीक। पर अगर भविष्य में ज़रूरत पड़ी तो हो सकता है ये 128 से और बढ़ा दिया जाए, ठीक है। इतनी बात खत्म, ठीक। तो ये बात कर ली हमने टीसीपी की, ठीक। ये ट्रांसपोर्ट लेयर में था और आईपी जो है इसके अंदर था, ठीक। इसके बाद लिंक लेयर के अंदर जो है पीपीपी, ठीक, पीपीपी आता है। इसका आ, लिखो जल्दी से, इसका नाम लिख लो। वो तो इसी का आ, हम कह सकते हैं पूरक है, है ना। UDP, user datagram protocol, इसका फुल फॉर्म लिख लो आप। इसका फुल फॉर्म क्या था? यूजर डाटाग्राम प्रोटोकॉल, ठीक। और इसके बाद यहां पर मैंने एक और कुछ लिखवाया था, क्या था वो?
A R P.
एआरपी, है ना। तो एआरपी का भी मतलब लिख लो। एआरपी का मतलब लिखो एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल। पीपीपी मतलब पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल, मतलब कि दो आईपी एड्रेस के बीच में, दो कनेक्शंस या दो यूजर्स के बीच में ये डायरेक्ट जो है कम्युनिकेशन करता है, ठीक है। इनके बीच में तीसरी कोई चीज नहीं होती है। एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल, इसका मतलब क्या है? एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो है आपके ये आईपी से रिलेटेड आते हैं, ठीक। ये दो तीन चीज़ें आपको अच्छे से याद रखनी है इसमें, बिट्स और बाइट का। अच्छा, एक और चीज़ लिख लो इसके अंदर कि ये जितने भी 32 डिजिट है, है ना, इनको सेपरेट करने के लिए यहाँ पर जो है डॉट का यूज़ किया जाता था। किसका यूज़ किया जाता था? डॉट का। 32 डिजिट को अगर सेपरेट करना भी होता था उनको तो किसका यूज करते थे वो? डॉट का, ठीक। और यहां पर किसका यूज करते थे? यहां पर जो है एक डॉट और एक कॉमा, इसका यूज किया गया, एक डॉट और एक कॉमा का यूज किया गया। मैंने कहा कि जो 32 बिट्स हैं इनको सेपरेट करने के लिए जो सेपरेटर लगाए जाते थे वो क्या होते थे इसमें? डॉट सिर्फ, ठीक। और जो नीचे वाला 128 बिट्स वाला, इसमें जो है एक डॉट और एक कॉमा का यूज किया जाता था, हाँ ठीक, इनका यूज किया जाता था। बात समझ में आ गई? तो ये इतना ही है बस, ठीक, आज की क्लास के लिए। फिर आगे का हम कल पढ़ेंगे।